आज हम आप लोगों को नाभिकीय रिएक्टर या परमाणु शक्ति संयंत्र अर्थात Nuclear Reactor और Atomic Pile के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नाभिकीय रिएक्टर क्या होता है ये जान लेते हैं। तो नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया द्वारा उत्पन्न ऊष्मीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले संयंत्र को नाभिकीय रिएक्टर कहते हैं, अथवा इसी को परमाणु शक्ति प्लांट भी कहा जाता है, अथवा इसी को परमाणु भट्टी भी कहते हैं। बता दें कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को नाभिकीय ऊर्जा अथवा न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में बताया था, जिसमें बताया था कि नाभिकीय संलयन क्या है और नाभिकीय विखंडन क्या है, इनको डिटेल से समझाया था। तो उसी में मैंने बताया था कि नाभिकों का लगभग बराबर भागों में टूटना ही नाभिकीय विखंडन कहलाता है। यदि आप लोग नाभिकीय विखंडन पर वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल में अपलोडेड है, जाकर के देख सकते हैं। तो जो बराबर भागों में टूटा उसको नाभिकीय विखंडन कहा था, और इस विखंडन से जो विशाल ऊर्जा पैदा हुई थी, उत्पन्न हुई थी, उसी मुक्त ऊर्जा का उपयोग भाप बना करके विद्युत उत्पन्न करने में किया जाता है। यानी उसी ऊर्जा से भाप बनाई जाती है और भाप बना करके विद्युत पैदा की जाती है, या कह लो कि इसी ऊर्जा से बिजली बनाई जाती है। और ये सारा काम जहां पर होता है उसे ही, या जिन जिन यंत्रों से होता है उसे ही नाभिकीय रिएक्टर कहा जाता है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि नाभिकीय रिएक्टर क्या है या परमाणु शक्ति संयंत्र किसे कहते हैं अथवा परमाणु भट्टी किसे कहा जाता है। प्रथम रिएक्टर सन 1942 में अमेरिका में बनाया गया था। यानी सबसे पहला रिएक्टर कहाँ बना? तो अमेरिका में बना। कब बना? तो 1942 में बना था। किंतु आज लगभग सभी बड़े देशों में नाभिकीय रिएक्टर बना लिए गए हैं। यानी लगभग में सभी देशों में जो बड़े-बड़े से देश हैं वहां पर नाभिकीय रिएक्टर या न्यूक्लियर रिएक्टर्स बन चुके हैं। चलिए इसकी रचना को समझ लेते हैं। तो नाभिकीय रिएक्टर की रचना में कई भाग होते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। पहला भाग है नाभिकीय ईंधन अथवा न्यूक्लियर फ्यूल। नाभिकीय ईंधन, ये जो आपको देख रहे हैं नाभिकीय ईंधन अथवा न्यूक्लियर फ्यूल है। तो वह पदार्थ जिसका नाभिकीय रिएक्टर में विखंडन किया जाता है, यानी जिसको तोड़ा जाता है, नाभिकीय ईंधन कहलाता है। और इसमें यूरेनियम 235 को ईंधन के रूप में प्रयुक्त करते हैं। कहने का मतलब यह है कि विखंडन के लिए नाभिकीय ईंधन का प्रयोग करते हैं। विखंडन किससे किया जाता है? नाभिकीय ईंधन से किया जाता है। और कौन सा ईंधन प्रयोग करते हैं? तो इसमें ईंधन प्रयोग किया जाता है यूरेनियम 235, इसको ईंधन के रूप में प्रयोग करते हैं। प्रश्न पूछा जाए कि नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तो बताएंगे यूरेनियम 235 का प्रयोग करते हैं। फिर दूसरी रचना है मंदक या मॉडरेटर। तो वह पदार्थ जो नाभिकीय विखंडन में उत्पन्न होने वाले न्यूट्रॉनों की गति को कम करने में प्रयोग में लाए जाते हैं, मंदक कहलाते हैं। यानी ऐसे पदार्थ जो न्यूट्रॉनों की गति को कम करते हैं मंदक कहलाते हैं। ग्रेफाइट की छड़ें या भारी जल मंदक के रूप में प्रयोग की जाती हैं।
मतलब नाभिकीय विखंडन से न्यूट्रॉन तेज गति से निकलते हैं। जब नाभिकीय विखंडन होता है तो जो न्यूट्रॉन होते हैं वो तेजी गति से, स्पीड से निकलते हैं। तो उनकी स्पीड को कम करने के लिए मंदक या मॉडरेटर का प्रयोग किया जाता है। और ये मंदक या मॉडरेटर के रूप में प्रयोग किसका करते हैं? तो ग्रेफाइट की छड़ों का प्रयोग करते हैं अथवा जल का प्रयोग किया जाता है। तो ये हो गया दूसरा। आते हैं तीसरे पर। तीसरा है नियंत्रक या कंट्रोलिंग रॉड्स। जो आप देख रहे हैं ये क्या है? नियंत्रक हैं या कंट्रोलिंग रॉड्स हैं। बोरान या कैडमियम की छड़ें नियंत्रक के रूप में प्रयोग की जाती हैं। ये दोनों धातुएं न्यूट्रॉनों की अच्छी अवशोषक होती हैं, जो न्यूट्रॉनों को अवशोषित कर लेती हैं, जिससे अवशोषित न्यूट्रॉन विखंडन क्रिया में भाग ले पाते हैं। मतलब जो नियंत्रक है, नियंत्रक में क्या चीज ली जाती है? बोरान और कैडमियम की छड़ें। अगर पूछा जाए कि नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तो बोरान या कैडमियम की छड़ों का प्रयोग करते हैं। तो नियंत्रक के रूप में प्रयोग की जाती हैं। और दोनों धातुएं हैं क्या वास्तव में? तो न्यूट्रॉनों की अच्छी अवशोषक होते हैं, ये अवशोषित कर लेती हैं, न्यूट्रॉनों को अपने अंदर सोख लेती हैं, जिससे जो न्यूट्रॉन विखंडन है उसमें ये भाग ले पाते हैं, यानी विखंडन की क्रिया में न्यूट्रॉन भाग ले पाते हैं। ये छड़ें ग्रेफाइट के ब्लॉक में निश्चित स्थानों पर यूरेनियम की तरह धंसी रहती है। जैसे यूरेनियम इसमें धंसाया गया है, जैसे कि आप देख रहे हैं यूरेनियम को, बिल्कुल इसी तरह से ये छड़ें जो होती हैं ग्रेफाइट के ब्लॉक में एक निश्चित स्थान पर धंसी रहती हैं। इन छड़ों को यूरेनियम 235 की दो कारों के बीच अंदर व बाहर सरकाकर विखंडन की गति को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। यानी इन्हीं छड़ों के माध्यम से विखंडन को बढ़ाया या घटाया जाता है। जैसा कि आप ऊपर देख रहे हैं जो छड़ कैडमियम की दिखाई गई हैं, इन छड़ों को बढ़ाकर घटाकर जो विखंडन की क्रिया है उसकी गति को बढ़ाया या घटाया जाता है। तो ये हो जाएगा नियंत्रक। नियंत्रक के बाद है शीतलक या प्रशीतक यानी कूलेंट। तो विखंडन क्रिया में अत्यधिक ऊर्जा उष्मा यानी मुक्त होती है, अत्यधिक ऊर्जा मुक्त होती चाहिए कहिए, चाहे कहिए कि उष्मा मुक्त होती है। इसे अवशोषित करने के लिए जिस तरल का प्रयोग करते हैं, जो अत्यधिक ऊर्जा मिली, जो अत्यधिक उष्मा मिली, इसे सोखने के लिए, अवशोषित कराने के लिए एक तरल का प्रयोग किया जाता है, उसे ही शीतलक कहा जाता है या कूलेंट कहते हैं। प्रायः द्रवित सोडियम शीतलक के रूप में प्रयोग करते हैं। और शीतलक होता क्या है? तो द्रवित सोडियम, जो द्रवित सोडियम है इसका शीतलक के रूप में प्रयोग किया जाता है, कूलेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है। अगर प्रश्न पूछा जाए कि नाभिकीय रिएक्टर में शीतलक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, तो बताएंगे द्रवित सोडियम का प्रयोग किया जाता है। फिर अगला है रक्षा कवच या सेफ्टी वाल। तो ग्रेफाइट ब्लॉक के चारों ओर, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, ग्रेफाइट ब्लॉक के चारों ओर सात से आठ फीट मोटी, सात से आठ फीट मोटी, याद रखेंगे, कंक्रीट की दीवार का जैकेट बना है। ये जो जैकेट बना है ये किसका है? ग्रेफाइट ब्लॉक के चारों तरफ बना है और किस चीज का बना है? तो कंक्रीट की दीवार का बना हुआ है। कितना मोटा है? सात से आठ फीट मोटा है। इस दीवार पर विकिरण अवशोषकों की मोटी परत चढ़ा दी जाती है ताकि उसमें से जो विकिरण निकल रहे हैं वो बाहर न निकलें। तो इस पर क्या किया जाता है कि विकिरण को अवशोषित कर लें, ऐसी मोटी परत चढ़ा दी जाती है। और यह जैकेट विखंडन प्रक्रिया में उत्सर्जित रेडियोधर्मी विकिरणों को बाहर निकलने से रोकता है, क्योंकि ये विकिरण सजीवों के शरीर में ऊतकों को नष्ट कर उनमें आनुवंशिक विकार उत्पन्न कर देते हैं। यानी अगर ये विकिरण बाहर निकले, जो रेडियोधर्मी विकिरण है ये बाहर निकल आए, ऐसी दीवार न बनाई जाए तो क्या होगा कि ये सजीवों के ऊतकों को नष्ट करके आनुवंशिक विकार उत्पन्न कर देंगे। इसीलिए ये दीवार चढ़ा दी जाती है, या कह लीजिए कि सात से आठ फीट मोटी कंक्रीट की दीवार बनाई जाती है और विकिरण अवशोषकों की मोटी परत उसी पर चढ़ा देते हैं ताकि जो उसमें से विकिरण निकल रहे हैं वो उसी को अवशोषित, विकिरण को अवशोषित कर ले, बाहर ना निकले। तो ये तो हो गई नाभिकीय रिएक्टर की संरचना या रचना। चलिए इसकी कार्यविधि को समझ लेते हैं। तो नाभिकीय रिएक्टर में यूरेनियम 235 को ईंधन के रूप में प्रयोग करते हैं। हम लोग अभी तक जान चुके हैं कि नाभिकीय रिएक्टर में किसका प्रयोग किया जाता है ईंधन के रूप में, तो यूरेनियम 235 का ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। जब एक मंद गति वाला न्यूट्रॉन यूरेनियम 235 के नाभिक से टकराता है, एक धीमी गति वाला मंद गति वाला जो न्यूट्रॉन है वो अगर यूरेनियम 235 के नाभिक से टकरा जाता है, टकराता है, तो तीन नए न्यूट्रॉन मुक्त होते हैं। और टकराने पर होता क्या है, तीन नए न्यूट्रॉन बनते हैं, मुक्त होते हैं, निकलते हैं, जो एक श्रृंखला बनाते हैं। अब वो तीनों जो निकले हैं, जो मुक्त हुए हैं, वो एक श्रृंखला बनाते हैं, चेन बनाते हैं। इन मुक्त न्यूट्रॉनों को नियंत्रण में रखने के लिए कैडमियम तथा बोरान की छड़ें जब पूर्णतः ईंधन में घुसा दी जाती हैं, यानी ये नियंत्रित रहें, कंट्रोल में रहें, तो क्या किया जाता है कि नियंत्रण में रखने के लिए कैडमियम और बोरान की जो छड़ें हैं ये पूर्णतः ईंधन में घुसा दी जाती हैं, तो यह समस्त न्यूट्रॉनों को अवशोषित कर लेती हैं। और जैसे ही कैडमियम और बोरान की जो छड़ें हैं ये ईंधन में घुसा दी जाएं, घुसाने पर क्या हुआ कि ये न्यूट्रॉनों को अवशोषित कर लेती हैं, यानी पूरे जितने भी न्यूट्रॉन वहां पर हैं वो सब अवशोषित कर लेती हैं और श्रृंखला अपक्रिया रुक जाती है। जैसे ही अवशोषित किया तो अब सभी न्यूट्रॉन तो अवशोषित हो गए हैं, इसलिए श्रृंखला अपक्रिया जो है, जो रिएक्शन है चेन वाली, वो चेन रिएक्शन रुक जाएगी। इन छड़ों को बाद में ईंधन से धीरे-धीरे उतना ही बाहर निकाला जाता है जिससे कि केवल उतने ही न्यूट्रॉन उत्सर्जित हों जो नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया को नियंत्रित रूप से संचालित कर सकें और निश्चित परिमाण में ऊर्जा प्राप्त होती रहे। यानी कहने का मतलब यह है जो कैडमियम और बोरान की छड़ें इनको उतना ही निकालते हैं धीरे-धीरे करके बाहर जितने की मात्रा में हमको जरूरत है, यानी जितना उनको जरूरत होती है कि थोड़े-थोड़े करके ऊर्जा उत्पन्न होती रहे, उस हिसाब से इसको धीरे-धीरे करके बाहर निकालते रहते हैं। और धीरे-धीरे करके बाहर निकालने से एक सीमित मात्रा में, कंट्रोल मात्रा में ऊर्जा निकलती रहती है। ईंधन के विखंडन में उत्पन्न ऊर्जा जल या तरल सोडियम द्वारा अवशोषित कर ली जाती है। और जो विखंडन में उत्पन्न ऊर्जा है ये जल या तरल सोडियम के द्वारा अवशोषित कर ली जाती है, ये सोख लेता है उसको, जिसका उपयोग ऊष्मा परिवर्तक में भाप बनाने में किया जाता है। यानी इसी ऊर्जा का प्रयोग क्या करते हैं, ऊष्मा परिवर्तक में भाप बनाने में करते हैं। और यह भाप जो होती है, जो बनी भाप है, जो अवशोषित की गई है, इसको टरबाइनों को घुमाती है। भाप क्या करती है, टरबाइन जो लगे हुए हैं भाप के टरबाइन, इनको घुमाती है, जिससे संबद्ध आर्मेचर शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र में घूमता है। और अब उस पर जो आर्मेचर होता है वो क्या है, तेजी के साथ घूमने लगता है। सॉफ्ट जो है वो तेजी के साथ घूमने लगता है और विद्युत उत्पन्न हो जाती है। यदि आप लोग जनरेटर आर्मेचर क्या है और चुंबकीय क्षेत्र क्या है नहीं जानते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है जनरेटर पर, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो विद्युत उत्पन्न हो जाती है। जब भाप संघनित हो जाती है, इकट्ठा हो जाती है, तो इसे फिर दूसरे चक्र में काम में लाया जाता है। यानी जितनी भाप वहां पर संघनित हुई है तो उसको क्या किया जाता है कि दूसरे चक्र में फिर उसको काम में लाया जाता है।